हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है जन्मदिन। मम्मी जी, आप आजकल ऑनलाइन बहुत शॉपिंग कर रही हैं, जब देखो कुछ ना कुछ आता ही रहता है आपके नाम का। कीर्ति ने सासू माँ अमिता जी से कहा। बहू, ये सब मैं नहीं मंगवाती, मेरे पास इतने पैसे ही कहाँ रहते हैं जो कुछ खरीदारी करूँ। ये सब तो स्नेहा और बड़ी बहू भेज देती है। अमिता जी ने सहमते हुए कहा। आप हमारे पास रहती हैं तो उनसे कुछ मांगने की क्या ही ज़रूरत है, हम नहीं देते हैं क्या? कीर्ति ने पूछा। बहू, ये तो तुम अपने ही दिल से पूछो, कहकर अमिता जी पैकेट खोलकर देखने लगीं। देखा तो कीर्ति ने भी। तभी अमिता जी के फ़ोन की घंटी बजी। देखा तो बेटी स्नेहा का फ़ोन था। हाँ हेलो बेटा, माँ जन्मदिन की बधाई हो। ये तो बताओ सूट कैसा लगा? आज तुम्हारा जन्मदिन है ना, इसको ही पहन लेना। और हाँ, पहली बार छोटे बेटे के साथ हो, ये तो बताओ क्या क्या तैयारियाँ चल रही हैं वहाँ? स्नेहा चहकते हुए पूछी। तू भी ना बेटा, एकदम पागल है, क्या ही ज़रूरत थी ये सूट भेजने की। अरे कीर्ति लाती है ना मेरे लिए, और क्या तैयारी चलेगी। चल अभी फ़ोन रखती हूँ, बाद में करूँगी बात, कहे अमिता जी फ़ोन काट दी। कीर्ति को कुछ समझ नहीं आया किस तैयारी की बात कर रही हैं। फिर कुछ सोचते हुए वो अपने कमरे में जाकर स्नेहा को फ़ोन लगा दी। दीदी, आप किस तैयारी की बात कर रही थी, आज कुछ है क्या? अरे भाभी, आपको याद नहीं, आज मम्मी का जन्मदिन है ना, इसलिए तो सूट भेजा है। कुछ दिनों पहले मैं ऐसे ही बातों बातों में पूछने लगी तो बोली, मेरे कपड़े अब टाइट हो रहे, घर में तो मुझे नाइटी में ही आराम लगता है, बाहर जाने के लिए सूट लेने का मन है, देखती हूँ कब लेती हूँ। बस माँ के लिए मैंने भेज दिया। बताओ ना क्या तैयारी कर रही हो? स्नेहा चहकते हुए पूछी। मुझे तो याद भी नहीं था, ना आपके भैया ने कुछ बताया। चलिए अब आपने बता दिया तो तैयारी कर लेती हूँ, कीर्ति ने कहा। अमिता जी कमरे में आंखें बंद कर लेटी हुई थी। उन्हें सुबह से थोड़ा बुरा लग रहा था कि ना बेटा ना बहू, किसी ने जन्मदिन की बधाई नहीं दी। ऊपर से तोहफा देखकर कीर्ति कैसे बोलने लगी, एक मैं हूँ जो भी हाथ में थोड़ा बहुत पैसा ये लोग देते वो भी उन्हें ही तोहफे देने में खर्च कर देती। दो महीने पहले ही तो कीर्ति का जन्मदिन था, वो उसके लिए कितने प्यार से तोहफा लेकर आई थी। कीर्ति भी देखकर खुश हो गई थी। क्या सास का फर्ज बस बहू को ही देते रहना है, कभी कुछ लाकर तो देती नहीं है। उस दिन बड़ी बहू से बात करते वक्त न जाने नाइटी कैसे फट गई। वो देखते ही बोली, मम्मी जी आपकी सब नाइटी पुरानी लगने लगी हैं, कभी कीर्ति बाजार जाएगी या तो नया मंगवा लीजिएगा। अमिता जी ने एक दो बार कहा भी, पर कीर्ति भूल गई कहकर कभी लाई ही नहीं। तब बड़ी बहू ने ही ऑनलाइन भेज दिया था। न जाने ये सब सोचते सोचते कब अमिता जी की आंख लग गई। मम्मी जी उठिए, शाम हो गया है, लीजिए चाय पी लीजिए, कहते हुए कीर्ति अमिता जी को उठाने आई। चाय के साथ वो एक तोहफा भी लेकर आई।
जन्मदिन की ढेर सारी बधाई मम्मी जी। सॉरी, मुझे याद ही नहीं रहा। कहते हुए वो अमिता जी को तोहफा पकड़ा दी। अमिता जी तोहफा एक किनारे रखकर बोली, बहू, इन सब की कोई ज़रूरत नहीं है और तुम्हें सॉरी बोलने की भी ज़रूरत नहीं है। बस ज़रूरत है तो इतना समझने की कि जब मैं यहाँ पर हूँ तो भी तुम्हें मेरे लिए सोचने का वक्त नहीं मिलता। कुछ लाने को कहूँ तो नहीं लाकर देती हो, पर वहीं पर तुम अपने मायके कितना कुछ ऑनलाइन भेजती रहती हो। कमाता मेरा बेटा है, पैसे लाकर सब तुम्हारे हाथ में रख देता, ये बोलते हुए कि घर के लिए और मम्मी को जो भी ज़रूरत हो इसमें से ले आना, पर तुम कभी नहीं लेकर आई। साथ तुम्हारे रहती हूँ, पर जरा सा फ़ोन पर बीमार देख बड़ी बहू और बेटी समझ जाते, वो फटाफट ऑनलाइन सामान भिजवा देते। पर तुमसे नहीं होता। मुझे कोई तोहफा ही देना चाहती हो तो बस इतना करना, दूर बैठी माँ की जितनी फ़िक्र करती हो, थोड़ी यहाँ साथ रहती सास की भी कर लिया करना। कीर्ति चुपचाप सुन रही थी, जानती थी वो गलती कर रही है। क्योंकि पति काम की अधिकता में व्यस्त रहने के कारण पत्नी पर भरोसा कर सब ज़िम्मेदारी उसे सौंप रखा था, पर वो तो अपने मायके वालों के लिए ज़्यादा परेशान रहती थी। अमिता जी भी कभी बेटे से कुछ कहती नहीं थी। वो सुबह जल्दी निकल जाता, रात दस बजे आता। माँ को समय ही नहीं दे पाता था। ऐसे में अमिता जी की उम्मीद बहू से रहती, पर वो अपने में मग्न। आगे से ऐसा नहीं होगा मम्मी जी, मुझे माफ़ कर दीजिए। आपने स्नेहा दी से भी कुछ नहीं कहा और बात संभाल ली थी। कीर्ति शर्मिंदगी महसूस करते हुए बोली। कोई बात नहीं बहू, अब तुम समझ गई हो, यही मेरे लिए बहुत है। अमिता जी उसके सिर पर प्यार से हाथ फेरते हुए बोली, एक बार तोहफा खोलकर तो देखिए ना मम्मी जी। कीर्ति ने आग्रह किया। अमिता जी ने जब पैकेट खोला, आश्चर्य से भर गईं। वो बहुत पहले बेटे से कही थी, मेरी सोने की चेन टूट गई है, खाली गला अच्छा नहीं लगता, इसे बेचकर नया ले आते हैं। पर समयाभाव में बेटे को लाने का होश ही नहीं रहता था। बस कीर्ति को आज मौका मिल गया तो वो सास के लिए चेन ले आई। चलो बेटा नहीं, बहू ही सही, मेरी बात मान तो ली। कहते हुए अमिता जी हंस दी। पहन लीजिए मम्मी जी, बहुत दिनों से आपका गला सूना पड़ा था। कहते हुए कीर्ति ने खुद ही सासू माँ को चेन पहना दी। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।